धनु राशि के लिए ये वीडियो अब तक के सबसे बड़े ऐतिहासिक वीडियो में से एक होगा। इसका मुख्य कारण है शनिदेव का मार्गी अवस्था पर आना। 15 नवंबर सन 2024 को शनिदेव सात बजकर तेईस मिनट रात्रि के समय पर मार्गी अवस्था पर आ जाएंगे। 29 मार्च 2025 तक इनका प्रभाव एक करुणा के सागर के रूप पर विद्यमान होगा। क्या है इनका करुणा और क्या ये हमको प्रदान करने जा रहे हैं, कौन सी उपलब्धि मिलने जा रही है, आज इसी बात को आप और हम समझने जा रहे हैं। वास्तव में एक नारियल की भांति है शनिदेव। जितना कठोर ऊपर से नजर आते हैं उतना ही कोमलता इनके अंदर विद्यमान होता है और इसी कोमलता को लिए हुए अब ये कुछ ऐसा सूक्ष्म और दीर्घ रूप से करने जा रहे हैं जो हमारे जीवन को प्रभावित किए बगैर नहीं रह पाएगा। भगवान देवाधिदेव महादेव के ये शिष्य माने गए हैं, अर्थात भगवान शंकर ही कर्पूर गौरम करुणावतारम हैं और उनके भक्त में वो गुण समाहित है, अर्थात शनिदेव इस समय पर जाने की अवस्था पर हैं। शेष बचा हुआ साढ़े चार महीना एक ऐसा प्रभावपूर्ण महीना होगा, ऐसा प्रभावपूर्ण समय होगा जहां पर बहुत कुछ परिवर्तनीय स्थिति को प्राप्त होगा। पंचानवे प्रतिशत तक जीवन में बड़े परिवर्तन के रूप में इस समय को हम देख सकते हैं। चाहते तो हम यहाँ पर सौ प्रतिशत या हजार प्रतिशत भी बोल सकते थे, लेकिन जब हजार या सौ प्रतिशत की बात आए तो साक्षात ब्रह्मा की सत्ता को चुनौती देना होगा और वो सामर्थ्यता हमारे अंदर नहीं है। हम यहाँ आपको प्रदर्शित कराने जा रहे हैं कि क्या हो सकता है आपके जीवन में सबसे बड़ा परिवर्तन क्या लेकर के आए हैं शनिदेव, कैसे ये वीडियो ऐतिहासिक वीडियो होगा, इस बात को बड़े गंभीरता से और सूक्ष्मता से जानिएगा जरूर। जैसे ही शनिदेव मार्गी होते हैं, अब वो अपनी गति को साक्षात आगे की ओर ले जाएंगे, अर्थात पीछे मुड़ करके देखना अब शनिदेव के हाथ में नहीं होगा। क्योंकि शनिदेव कर्म के स्वामी हैं, कैरियर के स्वामी हैं, इस हिसाब से तीसरे घर पर बैठे हैं और इनकी तीन दृष्टियां होती हैं। बड़े ध्यान से समझिएगा इन दृष्टियों को। प्रथम दृष्टि जो मिलेगी तीसरे घर से, तीसरी दृष्टि पड़ती है पंचम भाव पर। यहाँ से एक सातवीं दृष्टि पड़ेगी जो कि नवम भाव आपके भाग्य का घर हो गया, और एक दृष्टि पड़ेगी सीधे बारहवें घर पर जो कि द्वादश स्थान हो गया। अब इन परिस्थितियों में शनिदेव कौन से परिणाम देंगे, इनको अब जानिएगा। तीसरा घर होता है आपके जीवन में आपके उत्साह का। यदि किसी कारण से मन से, शरीर से उत्साह चला गया है तो अब उस उत्साह में कई गुना वृद्धि होगी। एक ऐसा समय होगा जहां पर अपने पारिवारिक जनों का समर्थन आपको मिलता है। एक धन से जुड़ा हुआ कार्य आप कर पाते हैं, क्योंकि ये द्वितीय भाव के स्वामी होकर के मार्गी होंगे, इस बात को भी सदैव ध्यान रखिएगा।
अर्थात धन और कुटुंब दोनों के दृष्टिकोण से ये शनिदेव आपका समर्थन करते हुए सफलता के शीर्ष मुकाम तक पहुंचा जाते हैं। ऐसे शनिदेव की करुणा इस समय पर बरसने जा रही है। छोटे भाई बहनों के लिए कोई जवाबदारी, कोई कोई हमारे अंदर कोई जवाबदारी है तो उस जवाबदारियों का हम निर्वहन कर पाते हैं। छोटे भाई बहनों के लिए एक अच्छा समर्थन यहाँ शनिदेव के माध्यम से मिलता है। इनके पास जो प्रथम दृष्टि है वो पंचम भाव को सुशोभित कर रहा है। अगले साढ़े चार महीने में यदि आपने शेयर मार्केट में कोई धन लगाया है या फिर शेयर मार्केट में धन लगाना चाहते हैं या वहां से रिकवरी करना चाहते हैं, एक ऐसा समय होगा जहां शेयर मार्केट से आपको लाभ दिला सकता है। पंचम भाव प्रभावित होना अर्थात आपके डिसीजन बहुत सही रहेंगे। कोई डिसीजन, कोई निर्णय आप लेते हैं, उस निर्णय का प्रतिफल हमें मिलेगा। यूं तो हम, हम अपने जीवन में कई प्रकार के निर्णय लेते हैं, लेकिन सभी निर्णय हमारे लिए योग्यतापूर्वक, सफलतापूर्वक हमें सिद्धि तक नहीं पहुंचाता। ये एक समय ऐसा होगा जहां पर हमारे डिसीजन का परिणाम हमें शुभ और अनुकूल परिणाम के रूप में देखने को मिलता है। संतान से जुड़े हुए बहुत से शुभ कार्य होने वाले हैं। संतान के उन्नति का यह अवसर होगा। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, एक दूसरे को आप समझ पाएंगे। जीवन साथी या जीवन संगिनी से प्रेम अधिक मधुर रहेगा और इस समय पर एक दूसरे को समझते हुए अपने कार्य को आप निष्पादित करते हैं। शनि की जो अगली दृष्टि है सीधे नवम भाव पर है और नवम भाव होता है हमारे भाग्य का। हमने अपना कर्म किया है, हमने अपना संघर्ष किया है, हमने कोई काम किया है और उस काम में यदि ईश्वरीय कृपा मिल जाए, इसे ही कहते हैं नवम स्थान, क्योंकि यही है हमारे धर्म का स्थान। इस समय पर भाग्य, किस्मत आपका साथ देता है और साथ भी कैसा, कहते हैं कि काम हमने किया और एक सीढ़ी हमें प्राप्त हो जाए तो हम जल्दी ही सफलता के शीर्ष मुकाम तक पहुंच पाते हैं। ठीक इसी प्रकार से शनिदेव आपके लिए एक सीढ़ी का काम करेंगे कि आप उस पर सवार होकर के, कर्म तो हमें ही करना है, लेकिन यहाँ जब हमको धर्म का साथ मिल जाए, भाग्य का साथ मिल जाए, तो समझिए सफलता कई गुना यहाँ पर बढ़ सकती है। पिताजी से अच्छे संबंध यहाँ पर रहेंगे। अपने उच्चाधिकारी या सीनियर बॉस के साथ कोई अशांति चल रहा है, कोई काम वहाँ से नहीं हो रहा है, वहाँ से काम होना प्रारंभ हो जाता है। ये शनिदेव का एक प्रमाण रहेगा। नवम भाव पर सप्तम दृष्टि पड़ रही है। अगला जो प्रतिफल होगा वो होगा सीधे बारहवें घर पर। यदि आप विदेशों में रहते हैं, एक अनुकूल परिस्थितियां यहाँ पर प्राप्त करते हैं। यदि आप विदेश संबंधी कोई काम करना चाहते हैं, अनुकूल परिस्थिति यहाँ जन्म लेगा। यदि आप कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अगले साढ़े चार महीने में वो इन्वेस्टमेंट संबंधी काम ही होगा, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में दसम भाव को शनिदेव रूल करते हैं। यहाँ पर भी शनिदेव दसम भाव को देख रहे हैं, अर्थात कोई ना कोई काम आपके इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़ा हुआ भी बन सकता है।
आप ध्यान में हैं, साधना में हैं, मेडिटेशन करते हैं, अनुकूल समय है। ईश्वर की प्राप्ति इस समय पर हो सकती है। इस समय पर आपके ध्यान साधना का प्रतिफल आपको प्राप्त होता है। ईश्वर तत्व को आप समझ पाते हैं। बारहवां घर प्रभावी है। यदि किसी कारण मेरे या मेरे पारिवारिक जनों के कारण मुझे चिकित्सालय संबंधी व्यय को देखना पड़ा तो हाँ, ये समय ऐसा होगा कि उन सभी खर्चों से, उन सभी परेशानियों से मुझे मुक्ति दिलाने के लिए मेरे शनिदेव बाध्य हैं, क्योंकि मेरे जीवन के ये कुटुंब और धन के मालिक होकर के पराक्रम भाव के स्वामी हैं। आपका पराक्रम कभी मर नहीं सकता, सदैव जीवित रहेगा आपका पराक्रम, आपका साहस। और माना जाता है कि किसी के जीवन में यदि सफलता के श्रेष्ठ मुकाम को देखना है तो देख लीजिए उनके साहस और पराक्रम कैसे हैं। और इसी हिसाब से शनिदेव तो आज हैं, कल नहीं रहेंगे, लेकिन सदैव के लिए ये आपके पराक्रम के स्वामी हैं। अर्थात जितना अधिक आप पराक्रमी बनते हैं, रिस्क लेते हैं, उतना ज़्यादा ये शनिदेव आपको सफलता की ओर अग्रसित करा जाते हैं। यही शनिदेव हैं जिन्हें न्याय कारक कहा गया है। यही वो शनिदेव हैं जो राजा को रंक और रंक को राजा बना देने का सामर्थ्य अपने अंदर रखते हैं। और आज कुछ देने के हिसाब से देखा जाए तो इनका मूड सबसे अच्छा है, इनका प्रभाव सबसे अच्छा है, जिसका प्रभाव हम लेकर के अपने कार्य में सजगता, अपने कार्य में उन्नति को प्राप्त कर सकते हैं। अपने कार्य को हमें करना है। शनिदेव हमारे संग कृपावान हैं, इस समय पर करुणा बरसा रहे हैं। ऐसा जान करके अपने कार्य की निरं-, निरंतरता को आप आगे बढ़ाइएगा। शनिदेव आपके समर्थन, आपके सपोर्ट पे खड़े रहेंगे। उम्मीद है आप सबने इसे समझा, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि हमने अच्छा काम किया है और धनु राशि ने हमें प्रोत्साहित किया है, हमें सराहा है। और हाँ, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।